बहुत सारी जगहों पे आप dhani one freedom card के बारे में अभी तक एडवर्टीजमेंट देख चुके होंगे और बहुत सारी वीडियो भी आपने पहले देखी होगी। आज के इस वीडियो में आपको डिटेल डिटेल में प्रोवाइड करने वाला हूँ धनी वन फ्रीडम कार्ड के बारे में। धनी वन फ्रीडम कार्ड आपको भी पता है जीरो परसेंट इंटरेस्ट के ऊपर आपको लोन प्रोवाइड करता है, लेकिन इस लोन के पीछे क्या एक्टिविटी आपको फॉलो करनी होगी, एलिजिबिलिटी क्या होगी, वो पूरी डिटेल इस वीडियो में आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ। सो वीडियो को एंड तक देखिएगा। अगर आप dhani one freedom card apply करने की सोच रहे हैं तो बहुत सारे चार्जेस और फी के बारे में पहले ज़रूर जान लीजिए।
क्या आप अपने लिए बेस्ट क्रेडिट कार्ड ऑप्शन ढूंढ रहे हैं तो उसके लिए बहुत आसान सा ट्रिक है जिसे आपको फॉलो करना होगा। गूगल पे जाइए, गूगल पे जाकर सर्च करिए apps Guruji dot com. Screen के ऊपर जैसा कि देख पा रहे हैं, ये स्पेलिंग आपको एक साथ लिखनी होगी और सिंपली आपको करना है सर्च। आपको सर्च लिस्ट में ये भी डिटेल दिख जाएगा, इसे सिंपली क्लिक करना है, ये वेबसाइट ओपन होगा और यहाँ पे आपके लिए ढेरों क्रेडिट कार्ड के बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि कैसे आपको ये क्रेडिट कार्ड अप्लाई करना है, आपके लिए क्रेडिट कार्ड कैसा रहेगा और ये सभी इन्फॉर्मेशन पूरी तरीके से फ्री है, किसी भी तरीके का चार्ज नहीं देना है, बस इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करिए और अगर आप एलिजिबल हैं तो आप अपने लिए क्रेडिट कार्ड अप्लाई कर सकते हैं।
धनी वन फ्रीडम कार्ड का मैं किसी भी तरीके से यहाँ पे प्रचार नहीं कर रहा हूँ, बस आपके इन्फॉर्मेशन को इम्प्रूव कर रहा हूँ। जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पे हम पहले बेनिफिट से समझते हैं। बहुत सारे बेनिफिट्स आपको रोज़ाना देखने के लिए मिलते हैं। यहाँ पे इस क्रेडिट कार्ड के ज़रिए, डिजिटल क्रेडिट कार्ड कह लीजिए, पाँच लाख रुपए तक का लोन मिल जाता है। इस लोन के लिए आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, घर बैठे अपने फ़ोन से लोन अप्लाई कर सकते हैं। लोन लेने के लिए ना ही इनकम प्रूफ अपलोड करना है, ना ही सैलरी स्लिप और ना ही कोई बैंक स्टेटमेंट अपलोड करने की ज़रूरत होगी आपको। ध्यान दीजिएगा, धनी वन फ्रीडम कार्ड सिर्फ आपके आधार और पैन कार्ड के ऊपर आसानी से इंस्टेंटली मिल जाता है। सिर्फ तीन मिनट में तीन स्टेप को कंप्लीट करिए और धनी वन फ्रीडम कार्ड आपका अप्रूव हो जाएगा अगर आप एलिजिबल होंगे। यहाँ पे धनी वन फ्रीडम कार्ड से अगर आप ट्रांजैक्शन करते हैं तो लगभग सभी ट्रांजैक्शंस के ऊपर दो परसेंट का कैशबैक प्रोवाइड करती है धनी वन फ्रीडम कार्ड। यहाँ पे धनी फार्मेसी से dhani card का इस्तेमाल करते हुए अगर आप मेडिसिन परचेज करते हैं तो आपको 35% तक का डिस्काउंट उन मेडिसिन पे मिल जाता है। इस धनी वन फ्रीडम कार्ड को अमेजॉन, फ्लिपकार्ट जैसे अपने favourite online e commerce website के ऊपर इस्तेमाल कर सकते हैं आप, जिसमें कि बहुत सारे डिस्काउंट्स भी आपको देखने के लिए मिलते हैं। फ्री ट्रेडिंग अकाउंट अगर आप धनी वन फ्रीडम कार्ड को साइन अप करते हैं। धनी वन फ्रीडम कार्ड एक रुपे कार्ड है, डेबिट कार्ड की तरह, क्रेडिट कार्ड की तरह यहाँ पे डिटेल मिलता है। उस डिटेल को आप यूज कर सकते हैं ऑनलाइन परचेजिंग करने के लिए, फिजिकल कार्ड को इस्तेमाल कर सकते हैं पॉस मशीन में स्वाइप करने के लिए।
आप किसी भी जॉब प्रोफेशन में हो, सैलरीड हो, सेल्फ एम्प्लॉयड हो, आपको आपके एलिजिबिलिटी के हिसाब से loan का ऑफर मिल जाता है, क्रेडिट लिमिट मिल जाता है। इंडिया के किसी भी कोने से आप dhani one freedom card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जीरो परसेंट ब्याज के ऊपर 90 डेज के लिए loan आपको मिलता है। 90 डेज के बाद आपको भुगतान करना होता है। अगर आप भुगतान नहीं करते हैं तो आपका क्रेडिट स्कोर नीचे चला जाएगा, आपका सिबिल डाउन हो जाएगा। Dhani one freedom card RBI द्वारा अप्रूव्ड एनबीएफसी रजिस्टर्ड संस्था है, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन फिर भी आप अगर इस कार्ड को अप्लाई करने की सोच रहे हैं तो थोड़ा और वीडियो जरूर देखिए, पूरा एंड तक आपको पूरी डिटेल समझ में आ जाएगी। अब सबसे पहले अगर आपको नहीं पता है धनी वन फ्रीडम कार्ड क्या है एक्चुअली, तो उसके लिए स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं। धनी वन फ्रीडम कार्ड एक डिजिटल लैंडिंग प्लेटफॉर्म, एक कह लीजिए कि यहाँ पे डिजिटल क्रेडिट लाइन आपको मिल जाता है। इस कार्ड से आप ऑनलाइन ऑफलाइन शॉपिंग कर सकते हैं और यहाँ पे जो लिमिट मिलती है आपके एलिजिबिलिटी के हिसाब से, आपके क्रेडिट हिस्ट्री के हिसाब से, आपके कंजम्पशन लाइबिलिटीज़ और इनकम के आधार पे आपको मिल जाता है क्रेडिट लिमिट, जिसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया। ये loan 90 डेज के लिए फ्री होता है, ध्यान रखिएगा। इसके बाद आपको पेमेंट करना होता है। तीन हज़ार रुपये से लेकर पाँच लाख रुपए तक का क्रेडिट लिमिट आपको यहाँ पे मिलता है। इसका इस्तेमाल आपको ईएमआई के अंदर तीन महीनों के अंदर कर देना होता है। अब अगर आप dhani one freedom card apply करने की सोच रहे हैं तो सबसे पहले तो आप एक इंडियन सिटीजन होने चाहिए। उम्र आपकी कम से कम 18 मैक्सिमम 55 ईयर्स तक है तो आपको ये क्रेडिट कार्ड अप्रूवल मिल जाएगा। आय का जरिया इनकम सोर्स होना चाहिए। इसके बाद आपका लिंक मोबाइल नंबर होना चाहिए आधार से, क्रेडिट स्कोर ठीक होना चाहिए अगर आप इस क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई कर रहे हैं। हालांकि इसके लिए कोई आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने की ज़रूरत नहीं होती है। अगर मैं डॉक्यूमेंट्स की बात कर लूँ तो डॉक्यूमेंट्स में आपको चाहिए होगा PAN card, Aadhaar card, recent photo जो कि आप धनी ऐप से ले सकते हैं, आधार ओटीपी इसे कंफर्म करने के लिए यानी एक्टिवेट करने के लिए। अब बात करते हैं धनी वन फ्रीडम कार्ड को अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे क्या एक्सपेंसेस देने होते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, जरूर देखिएगा। जैसा कि देख पा रहे हैं धनी वन फ्रीडम कार्ड जो कि बिना इंटरेस्ट आपको loan प्रोवाइड करता है 90 डेज के लिए। ये loan थ्री थाउजेंड रुपीज़ से शुरू हो जाता है और यहाँ पे आपको पाँच लाख रुपए तक का loan मिल जाता है। डिपेंड करता है आप धनी वन फ्रीडम कार्ड का कौन सा प्लान सब्सक्राइब किए हुए हैं। इंपॉर्टेंट ये है, धनी वन फ्रीडम कार्ड लेने के लिए, इस्तेमाल करने के लिए आपको प्लान भी चूज करना होता है, जो कि वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का कॉस्ट आता है, जैसा कि स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं। यहाँ पे अगर आप इस कार्ड को इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको शुरू में तीन हज़ार रुपये का लिमिट अगर मिलता है वन नाइन्टी नाइन के प्लान के साथ, मोस्टली आपको दो हज़ार का ही लिमिट मिलेगा। उस लिमिट को इस्तेमाल करने के बाद अब अगले महीने आप उसे यूज कर सकते हैं। यहाँ पे ब्याज नहीं लग रहा है कोई, लेकिन आपको यहाँ पे सब्सक्रिप्शन मंथली देना जरूर पड़ेगा। अब इस धनी वन फ्रीडम कार्ड को अप्लाई कैसे करना है, बहुत ही सिंपल सा क्राइटेरिया है। आपको धनी ऐप प्ले स्टोर से download करना है अपने फ़ोन के अंदर, पैन नंबर और मोबाइल नंबर से रजिस्टर कर लीजिए। उसके बाद बेसिक इन्फॉर्मेशन, पर्सनल और जॉब प्रोफेशनल इन्फॉर्मेशन कंप्लीट डालें, डॉक्यूमेंट अपलोड करें केवाईसी, और अगर आप एलिजिबल हैं तो आपको loan का ऑफर मिल जाएगा, यानी क्रेडिट लिमिट ऑफर आपको दिखाई देगा। उस लिमिट को एक्टिवेट करने के लिए ओटीपी का यूज़ करें, आपका कार्ड एक्टिव हो जाएगा प्लान चूज करने के साथ ही। कार्ड को कैसे इस्तेमाल करना है ऑलरेडी आपको पता है। इस कार्ड को आप ऑनलाइन ऑफलाइन इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑनलाइन आप बहुत सारे ई कॉमर्स वेबसाइट पे डिटेल डालकर ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। साथ ही अगर आपको इस्तेमाल करना है तो आप लोकल मार्केट में भी पॉस मशीन में स्वाइप करके इस्तेमाल कर सकते हैं। आप अपने dhani one freedom card का रीपेमेंट करने वाले हैं तो आपको 90 दिनों का समय मिलता है और उसे रीपेमेंट करना होता है आपको ईएमआई के अंदर। सपोज अगर आपने थ्री हंड्रेड रुपीज़ इस्तेमाल किए या थ्री थाउजेंड कह लीजिए, उस थाउजेंड रुपीज़ से आपको हर महीने रीपेमेंट करना है अगले तीन महीने तक। इस तरीके से आप थ्री थाउजेंड रुपीज़ कंप्लीट कर पाएंगे अपना। अब आप सभी का क्वेश्चन ये होगा कि क्या हम dhani one freedom card को इस्तेमाल कर सकते हैं कैश विड्रॉल के लिए? तो इसके लिए सिंपली कहूँ, आपको यहाँ पे कैश विड्रॉल का ऑप्शन नहीं मिलेगा। हाँ, अगर आप और कोई एप्लीकेशन इस्तेमाल करके, जैसे आप क्रेडिट कार्ड से विड्रॉल करते हैं, आप वैसे कर सकते हैं। मोस्टली वहाँ पे भी आपको बहुत सारे जो है कैपिंग देखने के लिए मिलेगी। यहाँ पे आपको मिलता है सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन और ऑफलाइन एक्सपेंड करने का जो है ऑफर। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप dhani one freedom card जो है अप्लाई कर सकते हैं। मेरे हिसाब से dhani one freedom card थोड़ा सा महंगा है। अगर आप dhani one freedom card apply कर रहे हैं तो ये सारी चीज़ें ध्यान में रखिए कि आपको मंथली सब्सक्रिप्शन चार्ज के हिसाब से रीपेमेंट करना होगा और उसी हिसाब से आपको एक्सपेंड भी करना होगा। साथ ही बता दूं कि ये शुरू में बहुत ही ज़्यादा छोटा loan होता है, रीपेमेंट करने के बाद ये धीरे धीरे इम्प्रूव होता है। हालांकि मैं अभी तक दो महीनों से इस्तेमाल कर रहा हूँ इस कार्ड को, लेकिन अभी तक मेरा लिमिट इम्प्रूव नहीं हुआ है। सो उम्मीद करता हूँ आप अपनी सूझबूझ से इस loan को अप्लाई करेंगे और ज़रूरत पड़ने पर ही इस loan को जो है लेंगे। सो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो से संबंधित कोई भी क्वेरी हो नीचे आप कमेंट कर सकते हैं। वीडियो कैसे लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूँ दोस्तों फिर आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए।